Hi everyone, myself Sarshad Shaikh. Welcome to my channel Sarshad Shaikh recipes. Video को एंड तक देखना। आज हम बनाएँगे रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर। पनीर सबको पसंद आता है, बच्चों को, बड़ों को। ठंडी का मौसम है, मार्केट में फ्रेश मटर मिल रहे हैं तो आप ये रेसिपी ज़रूर बनाएँ। मटर पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच ऑयल, दो चम्मच बटर लिया है। बटर मेल्ट होते इसमें हम मसाला डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम है। यहाँ मैंने प्याज, टमाटर, काजू को भून के इसका पेस्ट बनाया है। अभी हम ये पेस्ट को हम इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से सौटे करके लेंगे। आप सिर्फ ऑयल में भी बना सकते हैं। यहाँ मैंने बटर यूज़ किया है क्योंकि उसका फ्लेवर अच्छा आता है। अभी हमारे ये मसाले के बोल में हम दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे ताकि पूरा मसाला अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए। अभी ये दूध मसाले में डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। यहाँ मैंने एक बड़ा प्याज, एक मीडियम टमाटर और बारह काजू के पीस लिए थे और उसका पेस्ट बनाया था भून के। अभी हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। मैंने जो पेस्ट बनाया था प्याज, टमाटर और काजू का, उसको आप बना के फ्रिज में रख सकते हो। आपको जब भी पनीर बनाना होगा, मटर पनीर बनाना होगा तो आप उसको निकालें, रूम टेम्परेचर आने के बाद बनाएं। अभी इसमें आधा छोटा बोल बॉईल मटर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। इस मसाले को दो मिनट तक हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। अभी इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल बटन प्रेस करें जिससे आपको मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अभी हम इसे ढककर दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारी सब्ज़ी 80% कुक हुई है। भुने प्याज, टमाटर और काजू का पेस्ट आप तीन दिन तक फ्रिज में रख के बना सकते हैं। अभी हम इसमें पनीर डालेंगे। पनीर को आप फ्राई करके भी डाल सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है आपको फ्राई करके डालना है या ऐसे ही डालना है। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। पनीर में हमारा ग्रेवी का फ्लेवर जाए इसलिए हम दो मिनट तक इसे ढककर पकाएंगे।
दो मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसमें क्रीम डालेंगे। यहाँ पर मैं अमूल क्रीम यूज़ कर रही हूँ। आप क्रीम के बदले दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं, उसका भी अच्छा फ्लेवर आता है। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। पनीर को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, पनीर ज़्यादा पकने से हार्ड हो जाते हैं। अभी हम इसमें हरा धनिया डालेंगे कट करके। आप मेरी ये रेसिपी ज़रूर बनाएँ। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मटर पनीर तैयार है सर्व करने के लिए। मैंने ये बोल लिया है, इसमें हम मटर पनीर सर्व करेंगे। आप मटर पनीर को नान, बटर रोटी, फुलके, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। मटर पनीर राइस के साथ भी अच्छा लगता है, प्लेन राइस या जीरा राइस। अपडेट्स के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। इंस्टाग्राम आईडी मेरा स्क्रीन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अभी इस पर एक टेबलस्पून बटर डालेंगे। क्रीम और हरा धनिया से गार्निश करेंगे। देखिए हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर तैयार है सर्व करने के लिए। देखिए यहाँ मैंने मटर पनीर को नान के साथ सर्व किया है। यहाँ मैं नान को बीच में से कट करके तवे पे टोस्ट किया है बटर से। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएँ आपको ये रेसिपी कैसी लगी, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you for watching.